आज हम बनाना सीखेंगे बहुत ही क्यूट से स्लिपर्स यह मैं एडल साइज में बनाना सिखाए हैं उसका लिंक डिस्क्रेप्शन में होगा अगर आप बनाना चाहें तो यह नीचे कमेंट कर दीजेगा मैं आपके साथ शेयर करूँगी वैसे आप किसी भी साइज में यह बना सकते हैं यह जो साइज मैं बना रही हूँ वो तीन से लेकर एक साल तक के बचे के लिए ठीक रहेगा लेकिन अगर आप और चोटे न्यूबॉन के लिए हैं उससे ज्या लाइया और उनसे इस्तमाल कर लें बस तरीके को फॉलो कर लें आप सीधी स्लाइया यूज कर सकते हैं मैं डीपीन सिर्फ सिखाने के लिए इस्तमाल कर रही हूँ I am using DPNs just to demonstrate you can use any size of needle and yarn आपने 22 फंदे स्लाई पे डाल लेने cast on 22 stitches for this size you can use any method to cast on stitches if you want to follow this cast on method search cast on by clean knits आप किसी भी तरीके से सिलाई पे फंदे डाल सकते हैं अगर आप ये वाला तरीका इस्तमाल करना चाते हैं जो मैं कर रही हूँ तो आप सर्च करें cast on by clean knits बहुत सरे cast on method निकलाएंगे मैंने बहुत तरीके सिखाएं अभी हम 22 फंद डालेने के बाद after casting on stitches row 1 पहली स्लाई पहली दूसरी तीसरी चौती पांच भी पांच स्लाईयां हमने सारे फंदे उल्टे उल्टे बुन लेने हैं right और wrong side दोनों तरफ से उल्टी सीधी साइड दोनों तरफ से 1,2,3,4,5 5 rows we are going to purl all stitches purl मतलब उल्टा फंदा knit मतलब सीधा पं लेने हैं like this row 1 purl all stitches row 2,3,4,5 purl all stitches row 1 completed पहली स्लाई पूरी हो गई है अब मैं थोड़ा सा बिगनर को देखें बता देती हूं कि दूसरी स्लाई बी इसी तर रही होगी यह देखें दूसरी स्लाई भी पहला पंद आपने थोड़ा सा टाइट बुनना है first stitch pull little bit tightly उसके बाद सार पंदे आपने उल्टे बुनते जाने उसी तर रही बस देखा रही हूं आपको कि आपने पहली स्लाई भी उल्टे बुने दूसरी भी तीसरी चौती पांच भी सब उल्टे होंगे 5 rows completed पांच स्लाईया यहां पर पूरी हो गई आप गिन सकते हैं यह देखें एक दो तीन चार पांच यहां से भी गिन सकते हैं एक दो तीन चार पांच अब यह देखें यह राइट साइड रखेंगे हम यह आप देख रहे हैं यह इस तरह से आपको पता चलेगा कि यह side है, तो from right side you will count that you will have two ridges, two lines of garter stitch, this is one and this is two, so after two ridges of garter stitch, दो आपको ये वाली line मिलेंगी, उसके बाद आपने right side से क्या करना है, दो सिलाइयां इस टॉकनेट stitch में बुननी है, मैं आपको करके दिखाती हूँ, next row, 6th row, right side, 6th row, right side से ये देखें, आपने क्या करना है, सारे फंदे सीधे बुन ले, knit all stitches, सारे फंदे सीधे बुन ले, 6th row completed, 6th row, 6th row, 7th row हमारी, 7th row, सारे फंदे उल्टे बुन लेंगे, अब मज़े की बात, जो उल्टी side की स्लाइयां होंगी न, ये देखें, ये उल्टी side है, तो उल्टी side की सारी स्लाइयां, उल्टे ही फंदे होंगे, 7th row completed, now keep repeating from row 2 to 7, for your desired length, देखें, दूसरी स्लाइय से लेकर, आपने क्या करना है, 17th स्लाइय तक repeat करते जाना है, हमारा sequence क्या होगा, कि इस तरह से आपको 2 लाइने मिलेंगी, 1, 2, 2 लाइने मिलेंगी, और फिर राइट साइट से आपने क्या करना है, एक स्लाइसी दी, एक उल्टी, बिना खींचे मैंने इसको यहाँ पे नापा है, 5 इंचिस तक इसकी हमें length मिली है, without stretching, 5 इंचिस length we have, एन इसकी width मैं आपको बताऊं, साड़े 4 इंचिस इसकी width है, 4.5 इंचिस width we have, अब हमें size मिल गई है, right side है, यह देखिए right side की, जैसे मैंने आपको निशानी बताईए है, right side से अब next row, आखर में यह 2 ridges होनी चाहिए, क्योंकि यह देखिए, इदर से भी 2 ridges हैं, 2 line हैं और इदर से भी 2 line हैं, उसके बाद हम stitches को बंद कर देंगे, फंदों को बंद कर देंगे, अब फंदे किसी भी तरीके से आप बंद कर सकते हैं, you can cast off stitches with any method, you know, cast off मतलब फंदों को बंद करना, bind off करना, simple वाला method, 2 फंदों को आप साथ बुनेंगे, through back loop, यह दिखें इस तरह से, फिर यह फंदे को वापस डाल देंगे, आप फिर से दोनों को साथ बुनेंगे, through back loop, पीछे के loop से, मैं आपको फिर से बताती हूँ, कि पीछे का loop क्या है, तके beginner को देखें, हम इस तरह से सीधा फंदा बुनते हैं न, इस तरह से नहीं डालना, यह front loops हैं, यह back loop मतलब यहां से, इस तरह से अब दोनों फंदों को साथ बुनते जाएंगे, knit two stitches together through back loop, and keep closing them like, bind of हो गया है, सारे फंदों को हमने यहां पर बंद कर दिया है, यह देखें, धागे को secure करते काट लेंगे, धागा थोड़ा बड़ा काटेंगे, ताके शूर सीने के काम आ जाए, इसको आप यूँ बड़ा कर लें, उपर खींच ले धागे को, यहां तक, और फिर यहां से काट दें, अब हम इसे सीएंगे, यह वाली right side हमने रखनी है, और यह वाली wrong side, तो अभी हमने इसको यूँ पकड़ लेना है, क्योंकि हम यहां से लेकर इसको यहां तक बंद करेंगे, इसका front part, और इसके बाद back part बंद करेंगे, अभी हम धन्यूश को मत bearईों, क्योंकि हो, क्योंकि हम इसको यहां से यहां से कपड़ दोग्या। अप्ड़ों, यहां से इसको यहां सोनियों। ओर लिफे सी, झाल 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 अंदाजन धाई इंचस तक आपने इसको खुला रखना है और वो भी आपके डिपेंड करता है कि आप ज्यादा बंद करें और यहां थोड़ा सा और इसको खुला रखें मैं आपको अभी बताती हूं पेर पे नापके देखें तो एन आफ एंचस आफ एंचस आफ एंड और आपके देखें में बताती हूं थोड़ा सा अब आपकी मर्जी है कि यहां तक इसको बंद रखें या आगे उपर थोड़ा और कर लें यहां इसको नीचे बंद रखें इसको हम टाका लगा लेंगे झाल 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 वेविन कर लिया है मैंने यहां पर वेविन कंप्लीटेड औल वेविन वेविन विल बी ऑन रॉंग साइड उल्टी साइड पर जितने भी वेविन होने होंगे और अब यहां पर मैं बो लगाऊंगी आप बो की जगह पर बटन लगा लें जो मैंने एडल साइस सिखाई हुई है उस पर मैंने बटन लगाया हुआ है बो बनाने का जो है टुटोरियल मैंने दिया हुआ है डिस्क्रप्शन में यहां आप नीचे कमेंट कर दीजेगा तो मैं आपको सेंड कर दूँगी कि बो किस तरह बनाते हैं यहां इसलिपर रेडी हो गए हैं दूसरा भी आपने उसी तरह बनाना है अगर आपने न्यूबॉर्ण के लिए बनाना है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं मैं आपकी हल्प कर दूँगी यह तीन महिने से लेकर एक साल तक का बच्चा पहन सकता है बट हेल्थ पर भी डिपेंड करता है हो सकता है कि उससे ज्यादा भी पहन ले क्योंकि स्ट्रेची होते हैं थेंक यू सो मुच पर वाचिंग मैं वीडियो अलाह पिस